हाँ तो फ्रेंड्स ये एक story time video है और ये मेरे साथ सच्ची में घटना घटी थी और ये बहुत मतलब डेंजरस थी। एक बार मैं जा रहा था, मेरे पापा ने बोला था दूध लाने के लिए, रात को कम से कम साढ़े दस बज रहे हाँ तो फ्रेंड्स हाँ दस बज रहे थे और फिर बाद में मैं मतलब मेरे, मैं दूध लेके तुरंत आ ही रहा था घर पे कि मेरे को एक मतलब रोड पे एक आदमी मिला। उसने बोला कि तुम दूध लाने गए थे। मैं बोला हाँ। तो उसने बोला, अभी तुम जाओगे घर पे और दूध तुम्हारी मम्मी को दोगे और मम्मी तुम्हारी गर्मा के वो तुम्हें देगी और तुम पी के सोने चले जाओगे। तो मैंने बोला, ये तो सबको पता होता है, ये पागल से क्या बात कर रहा है? तो फिर बाद में उसने बोला कि मुझे तुम्हारे बारे में सब पता है। तो मेरे को भाई उस टाइम में छोटा था, थोड़ा ज़्यादा नहीं, लेकिन था थोड़ा। तो मैं बोला हाँ हाँ चूतिए, फालतू बात मत कर, फालतू बात मत कर, किसी को किसके बारे में कुछ नहीं पता होता। तो उसने बोला, मुझे तुम्हारे बारे में सब पता है। तो उसने बोला अच्छा। तो मैंने बोला, तेरे को मेरे बारे में सब पता है तो अच्छा ये बता कि मैं सोने के बाद क्या करूँगा। तो फिर बाद में उसने बोला कि तुम तुम अपनी मम्मी को दूध दोगे, उसके बाद तुम, तुम्हारी मम्मी उसको गर्मा के देगी और तुम उसके बाद पी के उसे सोने चले जाओगे और करेक्ट तुम चार पैंतालीस को मतलब फोर फोर्टी फाइव को तुम उठोगे और तुम अपना बचा हुआ होमवर्क करोगे और उसके बाद तुम फिर सो जाओगे। तो फ्रेंड्स हाँ मैं बता दूँ, उस टाइम मैं छोटा था और ट्यूशन में मेरे को बहुत मतलब एक्टिंग आती थी, जैसे छोटे बच्चे करते थे। और मतलब मेरी मतलब एक बहुत गंदी आदत थी कि मतलब मैं होमवर्क जो बचा रहता था अभी भी है, लेकिन मैं वो सब छोड़ छोड़ दिया मैं वो। अभी भी है कि मैं मतलब जो होमवर्क करूँगा करूँगा, नहीं करूँगा ना तो सुबह उठ के करूँगा हाँ। फिर बाद में मतलब मैं तुरंत भाग के उधर से आ गया, मेरे को कुछ अजीब लगा। तो मैं जैसे ही उधर से भाग के आया, मम्मी ने मुझे दूध दिया और मैं गर्मा गर्मा के मम्मी ने मुझे दूध दिया और उसके बाद मैं पी के ऊपर आके सो गया। और जैसे उस आदमी ने बताया था, मैं सीधा फोर फोर्टी फाइव को उठ के होमवर्क अपना करके मेरे बहुत डर लग रहा था और होमवर्क किसी भी तरह मैंने अपना जो बचा था वो मैंने किया। और फ्रेंड उसके बाद तुरंत जैसे ही मैं सोने, बैग पैक करके सोने लगा, मैं सोया सोया तब से मेरे को ना थोड़ी देर बाद ना वो आदमी आया मेरे सपने में। पता नहीं कैसे, लेकिन ऐसा लग रहा था जैसे कि सच है। मेरे सपने में वो आदमी आया और उसने बोला कि मैंने तुमसे कहा था ना कि मेरे बारे मेरे को तुम्हारे बारे में सब कुछ पता है और मैं बहुत डरा हुआ था अपने सपने में और फिर बाद में उसने बोला, अब देखना तुम आज ट्यूशन नहीं जाओगे।
तो भाई मैं तो वो बहुत डर गया क्योंकि उस टाइम मेरे एग्ज़ाम चल रहे थे और जो मैं था ना मतलब मैं मतलब बहुत जल्दी उठता था, बहुत जल्दी उठता था और जाके ट्यूशन में जाके पहले बैठ जाता था। तो मिस ने मेरे को मतलब एक मतलब अपने रूम का मिस की था तो मिस ने तीन की दिया था, एक बाजू नेबरहुड की आंटी को और एक मिस अपने पास रखी थी और एक मेरे को दी थी। मिस मेरे को प्यार से पांडे पांडे बुलाती थी और मिस ने बोला था कि पांडे बहुत जल्दी आता था, इसीलिए मिस ने मेरे को एक की दी थी। तो बोला था, पांडे जल्दी आना क्योंकि तुम बहुत जल्दी आते हो। तो फिर बाद में ना भाई मतलब मेरा सिक्स थर्टी को ट्यूशन रहता था और मेरी जो दीदी थी, मेरी दो बड़ी बड़ी दीदी थी, एक एट्थ में पढ़ती है, एक नाइन्थ में, और वो दीदी लोग का ट्यूशन था छः बजे। तो वो लोग जब जगती तो मैं भी जग जाता। फिर बाद में मैं जगा, उसके बाद तुरंत, उसके बाद तुरंत ही मैं नीचे आके होमवर्क होमवर्क मतलब वो पढ़ने लगा थोड़ा। मैं थोड़ा ही पढ़ने लगा कि अचानक मुझे नींद आ गई, मतलब पता नहीं कैसे ही मुझे अचानक नींद आ गई और मैं सो गया। फिर बाद में मैं उठा सेवन फिफ्टीन को जब मेरी दीदी आ चुकी थी। मतलब भाई ऐसा लग रहा था ना कि ये जो हो रहा है ना मेरी, जैसे कि ना एक आदमी है और उसने मेरी पूरी लाइफ कंट्रोल की थी। भाई इतना डर गया था ना मैं, क्या बताऊँ। हेलो फ्रेंड्स, तो अगर जो आपको ऐसी story time video सुननी है और देखनी भी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपके पास मेरा वीडियो सबसे सबसे पहले आए।